नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आप सभी का आपके अपने चानल आरोग्य इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंपरा में दोस्तों हल्दी के फाइदे तो अनेक है हल्दी के कई सारे फाइदे हम आपको पहली ही बता चुके है लेकिन आज के इस पैकेज में हम आपको हल्दी के कुछ दुश प्रभावों के बारे में बताने जा रही है हाला कि हल्दी एक बेहद लाब प्रत प्राकृतिक तत्व है लेकिन यदि इसके प्रयोग की सही समझ ना हो तो इसके कुछ दुश परिणाम भी सामने आ सकते है दरसल हल्दी के दुश प्रभावों का सबसे बड़ा कारण इसकी गर्म प्रकृति है तो चलिए जानते हैं हल्दी के कुछ दुश प्रभावों के बारे में वैसे तो हल्दी का सेवन रक्त साफ करने का कार्य करता है लेकिन यदि इसकी ज्यादा मात्रा का सेवन कर लिया जाए तो हमारे शरीर में खून की कमी भी हो सकती है हल्दी के सेवन से पेट की गर्मी, गैस, मतली, चकर आना और दस्त लग जाना जैसी समस्याएं पैदा हो सकती है गर्भवती महिलाएं हल्दी के सेवन से पहले इसकी सही मात्रा का खास खयाल रखें इसकी सीमित मात्रा निसंदे बहुत लाप्रद होती है लेकिन यदि इसकी मात्रा ज्यादा हो जाए तो इससे गर्ब पात का भी खत्रा हो सकता है सामान्य तोर पर भी ये लड़कियों और महिलाओं में महवारी को बढ़ावा देने का कारे करती है पिताशे की पत्री एवं पितकी रुकावट के मरीजों को हलदी का प्रेयोग नहीं करना चाहिए हलदी रख्ट के ठके बनने की प्रक्रिया को धीमा कर देती है इसलिए ऐसे मरीजों को जिनको कोई खून की बिमारी है और रक्त स्त्राव का खत्रा होता है उन्हें हल्दी का प्रयोग नहीं करना चाहिए करक्यूमिन हल्दी में पाया जाने वाला एक रसायन होता है जो मदुमे के रोगियों में रक्त शरकरा को कम कर सकता है इसलिए मधुमेह के रोगियों को हल्दी का प्रयोग बहुत सावधानी से करना चाहिए अगर ये कम मात्रा में लिया गया तो ये बहुत फायदेमंद हो सकता है लेकिन अगर इसे ज्यादा मात्रा में ले लिया गया तो ये रक्त शरकरा को बहुत कम कर देगा कुछ लोगों में हल्दी की वजह से पेट खराब होने वाले केस भी देखे जाते हैं वहीं जिन्हें गर्ड जैसी बिमारी है हल्दी के सेवन से और भी भयंकर रूप धारण कर सकती है हल्दी की ज्यादा मात्रा टेस्टोस्टेरोन के स्तर को कम और शुकराणूं की संख्या में कमी कर देती है ऐसे लोग जो आगे बच्चे की योजना बना रहे हैं उनके लिए इसका सही मात्रा में सेवन बहुत जरूरी है हल्दी रक्त के ठके बनने की प्रक्रिया को धीमा कर देती है इसलिए यदि किसी व्यक्ती की सर्जरी होनी हो तो वो कम से कम दो हवते पहले तक हल्दी का औशदीय प्रयोग बिल्कुल ना करें नहीं तो ये सर्जरी के दोरान या उसके बाद अतिरिक्त रक्त स्त्राव का कारण भी बन सकती है तो दोस्तों इन सभी बातों का जरूर ध्यान रखें हल्दी हिट और फिट रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल आरोग ये इंडिया स्वस्थ भारत की स्वस्थ परंबरा को धन्यवाद